शॉक कर दिया यार डेरिस लॉन्गसफोर्ड ने यार, बहुत ही अमेजिंग कमाल की फिजिक, लगता ही नहीं है यार ये 212 के चैंपियन है या 212 के एथलीट है यार। मतलब कि फर्स्ट टाइम कैटेगरी में कम्पीट किया और इतना मैसिव और कंडीशनिंग के साथ आया है यार। Look at his waist. Derek की ये खासियत है कि यार वेस्ट को स्मॉल रख के ही साइज गेन करते हैं और कंडीशन के साथ आते हैं और बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी है यार। मैंने पहले ही बोला था कि जजेस इस बार कंडीशनिंग को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे, ये साइज गेन नहीं होगा, इसलिए हार्डी को और डेरिक को बीच में रखा इन्होंने। आप देखो बिग रैमी को छठे नंबर पे डाल दिया साइड पे और ब्रैंडन करी को साइड पे डाल दिया, उसके बीच में निक वॉकर को रखा, हार्डी को रखा, डेरिक को रखा है। और यार मुझे ये एथलीट से उम्मीद नहीं थी। बाकी यार सारे एथलीट इस टाइम पे ब्लोटेड आए हैं, क्या पता वो अपना बेस्ट फाइनले में जाके दें, कुछ भी हो सकता है फाइनले में। जैसे लास्ट एक बार हुआ था फिल हीथ के टाइम पे, बिग रैमी जब फाइनले हुआ था तो बहुत ही अच्छी कंडीशनिंग के साथ आ गए थे, उनकी बॉडी में वाटर बिल्कुल चला गया था और जिससे वो जीत गए थे। And Derek, look at his glutes guys, glutes में आप फाइबर देख सकते हो। 212 के चैंपियन रह चुके हैं Derek Lunsford. Look at his back and shoulder. And uh, कोई अगर इस बार यार mrolympia पहले ही बोला गया था यार बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल होगा, कुछ भी हो सकता है इस बार, क्योंकि जजेस हमेशा साइज गेम साइज गेम खेल रही थी और इस बार जजमेंट चेंज हुई है। साइज तो ठीक है, एक mrolympia को साइज चाहिए, लेकिन यार कंडीशनिंग भी मैटर करती है। आप एटीज़ के बॉडी बिल्डर्स को देखिए, आप नाइन्टीज़ के बॉडी बिल्डर्स को देखिए, यार कैसी कंडीशनिंग लेके आते थे, क्या लाजवाब फिजिक होती थी। और इस टाइम पे यार कंडीशनिंग वो लैक करती है बॉडी बिल्डर्स में, या जब ब्रेंडन करी बने या बिग रैमी बने वो कंडीशनिंग नहीं मिल पाई। तो गाइस मुझे लगता है डेरिक फर्स्ट या सेकंड जरूर आएंगे। सो let's see, अभी pree judging चल रही हुई है तो कल देखते हैं क्या फाइनल रिजल्ट आता है। सो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी ही न्यूज़ मिलेगी आपको।